नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम आपको फिर से poshan tracker App की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं कि poshan tracker App में फिर से एक नया अपडेट आ चुका है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि ये जो poshan tracker है इसमें एक नया वर्जन आ चुका है 11.2 का। यहाँ पे आप लोग डेट देख पाएंगे 6 जनवरी 2022 को इस poshan tracker App में फिर से एक नया अपडेट किया गया है। जैसे कि इससे पहले जो अपडेट आया हुआ था वो 11.1 का अपडेट आया हुआ था जो 3 जनवरी 2022 को अपडेट किया गया था, जिसमें आंगनबाड़ी सेविकाओं को काफ़ी सारी परेशानी हो रही थी किसी भी मॉड्यूल को ओपन करने को लेकर। जैसे कि किसी भी मॉड्यूल को ओपन करने में जो आंगनबाड़ी सेविकाओं को परेशानी होती थी, इस अपडेट को करने के बाद लगभग सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं की परेशानी वो ख़त्म हो चुकी है। अब जो मॉड्यूल है वो फास्ट में ओपन हो रहे होंगे। और हमने जो इसका वीडियो बनाया था तो काफ़ी सारी आंगनबाड़ी बहनों का कमेंट आया था कि आपके द्वारा जो चीज़ें बताई जाती है उससे हमें काफ़ी हेल्प मिलती है। तो आप लोग के द्वारा किए गए कमेंटों का आप लोग का दिल से धन्यवाद। आप लोग इस प्रकार से कमेंट करते रहिए ताकि हमें मोटिवेट मिलती रहे और हम आपके लिए इस प्रकार से नई नई वीडियोज़ लेके आते रहें। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जो, अ, 11.2 का जो नया अपडेट आया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे देख पाएंगे कि हम यहाँ पे poshan tracker App को अपडेट कर लिए हैं। आप लोगों ने अभी तक poshan tracker App को अपडेट नहीं किया है तो प्ले स्टोर से जाकर, अ, poshan tracker App को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि, अ, इस poshan tracker App में क्या नया अपडेट आया हुआ है, जैसे कि add infantometer and stadiometer in A W C infra. तो जो ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसमें हम लोग आंगनबाड़ी की विवरणी भरते हैं, उसमें दो नई चीज़ों को ऐड किया गया है, अ, इन्फेंटोमीटर और स्टेडियोमीटर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि इन्फेंटोमीटर और स्टेडियोमीटर क्या होता है और इसको हम लोग ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर में कैसे भरेंगे। तो आज की ये वीडियो काफ़ी खास होने वाली है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए, तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। और उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने poshan tracker को अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद सिंपली इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि हम poshan tracker App के होम पेज पे आ चुके हैं। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे जो ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर आप लोग देख रहे हैं, इस ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर में दो नई चीज़ों को ऐड किया गया है, स्टेडियोमीटर और इन्फेंटोमीटर। तो चलिए पहले हम आपको बताते हैं स्टेडियोमीटर और इन्फेंटोमीटर क्या होता है।
तो देखिए, जैसा कि आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं कि इन्फेंटोमीटर कैसा होता है। तो इन्फेंटोमीटर कुछ इस प्रकार से दिए जाते हैं आंगनबाड़ी सेविकाओं को, ताकि जो नवजात बच्चे होते हैं उनका यहाँ से हाइट सेंटीमीटर में मापा जा सके। ये 45 सेंटीमीटर का लेंथ होता है इसका। और इसमें जो ये ब्लैक कलर का देख रहे हैं, ये जो होता है इसको आप इस मीटर को ज़ीरो करने के लिए इस मीटर को दिया जाता है, ताकि जो मीटर है इधर इधर उधर हो जाए तो आप यहाँ से इसको ज़ीरो पे ला के रख सकते हैं। तो इसमें बच्चे को लिटाकर उसका हाइट और वेट माप सकते हैं, तो इसको बोलते हैं इन्फेंटोमीटर। और जैसे कि अब जो आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे तो इसको बोलते हैं स्टेडियोमीटर। इस स्टेडियोमीटर में जो बच्चे होते हैं आंगनबाड़ी केंद्र के, उनको यहाँ पे खड़े कर दिए जाते हैं कुछ इस प्रकार से, और उनका जो हाइट है वो यहाँ से मेजरमेंट किया जाता है। जैसे कि ये जो आप लोग ब्लू वाला जो पार्ट देख रहे हैं, इसको आप लोग ऊपर भी खसका सकते हैं, इसको नीचे भी कर सकते हैं। जितने हाइट का बच्चा होगा उसके अनुसार यहाँ पे इसको अप डाउन कर सकते हैं। और ये जो मशीन है इसको आप दो तीन भागों में इसको खोल के रख सकते हैं। ये बहुत ही इजी होता है। इससे आप लोग बच्चों का जो हाइट है उसको मेजरमेंट करने में आप लोगों को काफ़ी मदद मिलती है। तो इसी के जो विवरणी है उसको यहाँ पे ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर में डालनी होगी। तो कैसे डालना है, चलिए हम आपको poshan tracker App में उसकी विवरणी भर के दिखाते हैं। तो देखिए, हम यहाँ पे poshan tracker App में ए डब्ल्यू सी इंफ्रास्ट्रक्चर के जो ऑप्शन दिया गया है उसमें आ चुके हैं। आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से फॉर्म आपको फिलअप करने होते हैं। ये जो पांच फॉर्म है इसमें आपको आंगनबाड़ी केंद्र का जो विवरणी होता है उसको भरना होता है। जो आंगनबाड़ी केंद्र पे सुविधाएं दी जाती है उसकी डिटेल्स हम यहाँ से poshan tracker App में भरते हैं। तो यहाँ पे आपको पांचों फॉर्म फिलअप करना है और पांचों फॉर्म फिलअप के पहले आप लोग ये समझ लीजिएगा, जैसे कि ये जो दो नई चीज़ों को ऐड किया गया है वो इस फॉर्म में अपडेट किया गया है। जैसे कि बिल्डिंग की सुविधा का जो विवरण दिया गया है इसी फॉर्म में आपको ये दोनों फीचर्स को ऐड कर किया गया है और इसी में आपको इसकी डिटेल्स भरनी है। जैसे कि अगर आप आंगनबाड़ी सेविका हैं और आपके पास इस प्रकार की मशीनें हैं तब भी आपको इसमें डिटेल्स भरनी है, और नहीं है तब भी आपको इसमें डिटेल्स भरनी है। जैसे कि ये सभी डिटेल्स भरने के बाद इस फॉर्म को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके द्वारा जो विवरणी है वो कब दर्ज किया गया है, इसकी जानकारी आप यहाँ से देख सकते हैं।
उसके बाद आपको सभी ये डिटेल्स भरने के बाद नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे जो इस poshan tracker App में दो नई चीज़ों को ऐड किया गया है, वो इन्फेंटोमीटर और स्टेडियोमीटर, जैसा कि हमने आपको तस्वीरों में दिखाया, तो उसी की डिटेल्स यहाँ पे आप आंगनबाड़ी सेविकाओं को भरना है। जैसे कि आप सभी को इस प्रकार की मशीनें मिल गई होंगी, तो आपको यहाँ पे हाँ क्लिक करना है दोनों में, और आपको नहीं मिली है तो आपको क्या करना है, ये जो नहीं वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस नहीं वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। नहीं आप लोग इसलिए करेंगे कि आपको ये जो मशीनें हैं वो आपको जल्द से जल्द विभाग के तरफ से उपलब्ध करा दिया जाए। ये जो आप लोग विवरणी भरते हैं ये सीधे विभाग को पहुंच जाता है कि आपके आंगनबाड़ी केंद्र पर क्या चीज़ की सुविधा है, क्या चीज़ की सुविधा नहीं है, इसका डिटेल्स सीधे विभाग को मालूम हो जाता है। और आपको इस प्रकार की मशीनें नहीं दी गई होंगी तो आपको जल्द ही इसकी सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी। तो इस प्रकार से आपको फॉर्म फिलअप करने के बाद यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद ये जो दो फॉर्म दिए गए हैं, इन दोनों फॉर्म को भरने के बाद आप सबमिट करेंगे तो आपकी जो आंगनबाड़ी केंद्र की विवरणी है वो सीधे विभाग के पास पहुंच जाएगी। तो इस poshan tracker App में यही दो नई चीज़ों को ऐड किया गया है। तो उम्मीद है कि हमने आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दे दी है जो नई अपडेट आई है 11.2 की, जिसमें इन्फेंटोमीटर और स्टेडियोमीटर की जानकारी कैसे भरना है। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को सभी आंगनबाड़ी बहनों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।